नमस्कारा देखरें नया भारत दर्पन्ट समाचार और मैं हूँ आपके साथ केरती सिंग आई रुख करते हैं खबर की ओर बड़ी खबर उतरप्रदेश के जनपत अमेठी जिले के गौरी गंज स्थी ऑफिस के पास वाड नमबर 22 निवासी शुशीला त्रिपाठी जिनकी उम्र लगबग 65 परसी पत्नी स्वर्गे मुकुद नारायन तिवारी वा उनके बेटे राजीर उर्फ राजु तिवारी जि बगल वा एस पी ऑफिस से सटे मकान में साथ वर्से शुशीला देवी वा तीस वर्से बेटे राजीव की घर के अंदर हत्या हो गई थी जिसमें संधे के आधार पर मृत्तक राजीव के भाई योगेंद्र ने हनुमान तिराहा के पास छाया स्टोडियो के बगल रहने वा मोड के पास से ग्रफदार किया गया जोकि जिस मकान में हत्या हुई थी वह मकान एस पी ऑफिस की बांडरी से सटा हुआ था और मकान के उपरी हिस्सों में अधिसूचना कारले भी था इसलिए या दोहरा हत्याकांट लोगों में चर्चा का विशय भी बन गया था राम केलाश पटेल की रिपोर्ट सर गौरीगें में हुए अध्या का खुलासा हुआ है क्या है पूरा ममला गौरीगें कस्वाच शेत्र में कि अधिए और चौबिस की रात में घटना घटेत हुई थी जिसमें जो है कि सूजना के अधर पर प्लिश गई थी इसमें दो लोगों की मुर्टी हुई थी लके का माता जी थी और लका था और इस तुटना पर उनका दिवार्ट के लिए भेज दिया गया था जनाक तीस त इसके दोस्त रह्मन को तरफी द्वारा और कि और एक रात द्वारें पक्टोया पपउसुन उनके द्वारा कि गाई है अन्दर से द्रौदड बंग था मा को गिरने सोड लगी थी जिसकी मुर्टी गिरने से हुई है और रमन को हम लोगों ने मार दिया था और मारने के बाद हम लोग घबडाये और उपर चल के दीवाल फांग कर भाग दिया ऐसी खबर से जुड़ी रहने के लिए आप देखतेरे नया भारत दर्पन समाचार